आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा self study का। self study का आशय होता है स्व अध्ययन या अध्यात्म, यानी बिना किसी शिक्षक के सहायता के, मार्गदर्शक के खुद को सीखने से, ज्ञान अर्जित करने से है या कौशल प्राप्त करने से है। self study का एक आशय मेरे सोच से जो आर्थिक रूप से बहुत कमज़ोर है, वे किसी काम को करके न केवल अपना घर चलाते हैं बल्कि घर के खर्च चलाते हुए किसी न किसी तरह से परिश्रम कर सभी बाधाओं को लांघते हुए, दूर करते हुए, बिना किसी coaching, बिना किसी शिक्षक के सहायता के कठिन से कठिन परिश्रम को, परीक्षाओं को सफल होकर दिखलाते हैं। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं हमारे सामने, जैसे श्रीकांत, श्री श्रीकांत के ने कुली का कार्य करते हुए आईएएस ऑफिसर बनकर दिखलाया। कार्तिक जायसवाल ने upsc 2021 में पैंतीसवां स्थान प्राप्त कर दिखलाया। और इसी प्रकार उत्तर प्रदेश के रिक्शा चालक के पुत्र गोविंद जायसवाल ने कर दिखाया। ऐसे लोग self study के द्वारा अपना ही नहीं अपने माता-पिता को समाज में ऊंचा स्थान दिलाने का कार्य करते हैं। ऐसे लोग उन लोगों या छात्रों के उन बातों को गलत साबित कर देते हैं जो ये कहते हैं कि मेरे पास साधन और अच्छे अध्यापक न होने के कारण मैं इस कार्य को करने में सफल नहीं हो पाया। लेकिन इन लोगों ने कर्ममेव जयते का नियम का पालन करते हुए सफलता प्राप्त की। अब हम बात करेंगे कि self study से क्या लाभ या फ़ायदा है। नंबर वन, self study में आप अपने समय को कितना टाइम तक स्टडी करने में लगाते हैं या आप खुद चुन सकते हैं। नंबर टू, self study आपको आपके उपकरण और विषयों के अनुसार स्टडी करने की आज़ादी देती है, इसलिए हम विचारधारा या टारगेट के अनुसार अध्ययन कर सकते हैं। नंबर थ्री, self study में अध्ययन सामग्री के अभाव की पूर्ति हम अपने अनुसार कर लेते हैं। नंबर फोर, self study से हम अपनी स्टडी के समृद्ध को और अधिक बढ़ा देते हैं। इससे समझ और जानकारी हमारी बहुत अधिक बढ़ जाती है। self study का इम्पोर्टेंट पार्ट क्या है? self study करने वाले छात्र का कॉन्फिडेंस लेवल हाई होता है। नंबर टू, self study करने वाले छात्रों का वर्किंग पावर भी बहुत अधिक होता है। नंबर थ्री, self study वाले छात्र स्टडी मटेरियल की परवाह नहीं करते। नंबर फोर, self study वाले छात्रों के अंदर चिंता नहीं होती, वह पढ़ते हैं और सफलता प्राप्त करने के लिए होमवर्क करने की ज़रूरत उन्हें नहीं पड़ती। नंबर फाइव, इनका अध्ययन अपने रुचि या इंटरेस्ट से होता है, इसलिए यह स्टडी को एंजॉय करके पढ़ते हैं। नंबर सिक्स, self study के स्टूडेंट के सामने चाहे जितनी भी बाधाएं क्यों ना आ जाए आ जाए वे घबराते नहीं हैं और उन बाधाओं को पार कर लेते हैं। तो यह था आज का वीडियो। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।